विशेषण। बच्चों, चित्रों के नीचे लिखे शब्द पढ़िए। लाल गुलाब, दूसरी बोतल, वीर सैनिक, एक किलो टमाटर।
ये तो देख रहे थे छोटे हैं। लंबे बाल। हैं हैं
यहाँ गुलाब, बोतल, सैनिक और टमाटर संज्ञा शब्द हैं, जो इन संज्ञा शब्दों की विशेषता बता रहे हैं।
खुशबू के बाल देख रहे थे कि बाल लंबे हैं अभी।
यानी कि जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम शब्दों के गुण, संख्या, मात्रा, अवस्था आदि की विशेषता बताते हैं, उन्हें विशेषण कहते हैं।
मान भी लोगे तो दोनों की
विशेषण जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताता है, उसे विशेष्य कहते हैं। विशेषण के भेद। बच्चों, विशेषण के चार भेद हैं। गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक और सार्वनामिक विशेषण। सबसे पहले हम गुणवाचक विशेषण के बारे में जानेंगे। चित्रों के नीचे दिए गए शब्द पढ़िए। सुंदर बगीचा, मोटा लड़का, लाल पतंग।
तुम्हें पता नहीं है चुंबक वो लोहा और वो वाला मैडम कितने मीटर
यहाँ सुंदर बगीचे के, मोटा लड़के के और लाल पतंग के गुण के बारे में बता रहे हैं।
तो आप लड़कियों की तरफ़
अतः यानी कि जो विशेषण संज्ञा शब्दों के गुण, आकार तथा रंग आदि की विशेषताएँ बताते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। गुण अच्छा, बुरा, सुंदर, मुलायम, मीठा, शुद्ध, वीर आदि।
अरे वो छोड़ो सुनने बात कल बीच में फंस गए थे ना तो भाई मैं ना नीचे नीचे से दरवाज़ा थोड़ा सा खोल बोल देता हूँ हो जाए यहाँ भी खोल रहा था।
आकार लंबा, चौड़ा, छोटा, बड़ा, मोटा, पतला, नाटा, गोल, चौकोर आदि।
मैं दरवाज़ा खोला और मैंने बोला कि हाँ आ रहा है आ रहा है अभी। ऊपर से और दो और थी लड़की तो पता नहीं कौन कह अरे कब से आ रही कब से आ रही?
रंग काला, लाल, पीला, नीला, नारंगी, आसमानी आदि।
मैंने मैं दरवाज़ा छोड़ा चुपचाप निकल गया। चुपचाप निकल गया अपनी बाइक एक मदद कर रहा हूँ ऊपर से ऐसे है जैसे नहीं हूँ।
स्थान भारतीय, जापानी, ग्रामीण, शहरी, पहाड़ी, रेगिस्तानी आदि। स्वभाव शांत, कमज़ोर, बुद्धिमान, गुस्सैल, गंभीर आदि।
बेचारा अगर वो नीचे पीछे होता उसको बुलाते फिर वो आता।
स्थित गरीब, बीमार, प्रसन्न, क्रुद्ध, उदास आदि।
संख्यावाचक विशेषण। बच्चों, जो विशेषण संज्ञा शब्दों की संख्या तथा क्रम आदि की विशेषताएँ बताते हैं, उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे, कुछ बच्चे, चार आम, तीसरी अलमारी। कुछ अन्य संख्यावाचक विशेषण इस प्रकार हैं। निश्चित संख्या वाले विशेषण। तीन, पाँच, सात, सौ, हज़ार आदि। अनिश्चित संख्या वाले विशेषण। कुछ, कई, बहुत से आदि। क्रम बताने वाले विशेषण। तीसरे, दसवां, पहला, पांचवां आदि। परिमाणवाचक विशेषण। बच्चों, चित्रों के नीचे दिए शब्द पढ़िए। दो किलो चावल, ढेर सा अनाज, तीन मीटर कपड़ा। यहाँ दो किलो, ढेर सा, तीन मीटर शब्द चावल, अनाज तथा कपड़ा शब्दों के माप तोल के बारे में बता रहे हैं। अतः ये परिमाणवाचक विशेषण हैं। यानी कि जो विशेषण संज्ञा के माप तोल का बोध कराते हैं, उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। कुछ परिमाणवाचक विशेषण इस प्रकार हैं। मापने के शब्द दो मीटर, एक कटोरी आदि। नापने के शब्द चार मीटर, सौ गज आदि। तौलने के शब्द एक किलो, सौ ग्राम आदि। बच्चों, अब बारी है सार्वनामिक विशेषण की, जो सर्वनाम किसी संज्ञा से पहले आकर उसकी विशेषता बताता है, उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे, वे फल सड़ गए। यह किताब सुशांत की है। इस लड़के ने शीशा तोड़ा। बच्चों, सार्वनामिक विशेषण की पहचान ये है कि वाक्य में सर्वनाम और संज्ञा हमेशा साथ-साथ आते हैं। प्यारे बच्चों, अब मैं आपको एक मजेदार बात बताऊँगी। बच्चों, कुछ शब्द तो मूल रूप से विशेषण होते हैं, किंतु संज्ञा, सर्वनाम और क्रिया शब्दों में कुछ शब्दांश जोड़कर भी विशेषण बनाए जाते हैं। आइए संज्ञा शब्दों से बने कुछ विशेषण पढ़ें, जैसे सुख से सुखी, रंग से रंगीन, प्यास से प्यासा।